Hello friends, IMMU FACTS में आपका स्वागत है दोस्तों। आज की हमारी न्यूज़ रहेगी pubg returns, TikTok global plus तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है दोस्तों जो कि बहुत ही ज़्यादा जरूरी है आप लोगों तक पहुंचाना। वो तीन पॉइंट्स ये रहेंगे दोस्तों, Covid-19 का Second wave यूरोप में चालू हो चुका है दोस्तों, इस पे बात करेंगे। दूसरा बात करेंगे दोस्तों, India China border clashes में इंडिया की जीत हुई है एक पर्टिकुलर जगह पे, तो सोचा ये पहुंचाना आप तक जरूरी है। तीसरा रहेगा दोस्तों, ब्रूसेलोसिस करके एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन चाइना में पहला है फिलहाल, ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है दोस्तों, समझो एक वायरस के बराबर है ये चीज़ भी, तो सोचा ये सारी चीज़ आप लोगों तक पहुंचा देता हूं करके। तो आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों पबजी की रिटर्न्स पे। हमारे ढेर सारे फैमिली मेंबर्स ने पूछा था क्या नया अपडेट मिला, तो मैं इस पे जाके पढ़ा तो थोड़े बहुत सेम न्यूज़ है दोस्तों, ऐसे नहीं कि ये नई न्यूज़ है, जो एक बार पहले न्यूज़ आई थी रिलायंस इंडस्ट्रीज के साथ बातचीत चल रही है, इसमें दो तीन नए पॉइंट्स मिले दोस्तों जो कि बहुत ही ज़्यादा जरूरी है आप लोगों तक पहुंचाना, सोचा ये आप लोगों तक बता देता हूं। दूसरा बात करेंगे दोस्तों TikTok ग्लोबल। दोस्तों ये TikTok ग्लोबल जैसे ही बनता है करके बताया गया, ढेर सारे कंडीशंस इस पर भी निकाले गए दोस्तों, और चाइना की गवर्नमेंट का ये कहना है कि हम लोग अप्रूवल नहीं देंगे। अब डोनाल्ड ट्रंप ने भी एक सिक्योरिटी की चीज़ इधर पे कही है दोस्तों, ऐसे ढेर सारे समझो जैसे एक अच्छी न्यूज़ आती है पीछे ही कुछ बुरा भी आ जाता है, तो अच्छा नहीं लगता दोस्तों। सोचा ये भी आप लोगों तक पहुंचा तो अच्छा है कि बुरा दोस्तों, ये मेरी ड्यूटी है आप लोगों तक न्यूज़ पहुंचाना, तो मैं पहुंचाता हूं। सॉरी अगर बुरा लगा हो तो फ्रेंड्स। तो चलो फ्रेंड्स चलते हैं अब इसके सारे डिटेल्स। तो पहला बात करेंगे दोस्तों, ये जो तीन पॉइंट्स है बहुत ही ज़्यादा जरूरी है दोस्तों, इसकी आपकी नॉलेज इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आप तक पहुंचा रहा हूँ दोस्तों। तो पहला रहेगा दोस्तों Covid-19 का Second wave. पहले मैं Second wave क्या है आपको एक्सप्लेन कर देता हूं दोस्तों। समझो जिस जगह पे मैं बेंगलुरु में रहता हूं, अब बेंगलुरु में जीरो कोरोना वायरस के केसेस हैं, टोटली कोरोना वायरस खत्म है, हम लोगों ने बॉर्डर भी लॉक कर दिया, कोई बंदा बाहर से आ भी नहीं सकता, जा भी नहीं सकता बाहर। उसके बावजूद भी 10 दिन 15 दिन के गैप में फिर से वायरस के केसेस आने लगते हैं। इसको बोलते हैं दोस्तों Second wave. ये जो Second wave है दोस्तों ऑलरेडी चाइना में आ गया है, समझो 15-20 दिन पहले, उसके बाद न्यूजीलैंड में आया है, अब तो 3 दिन से यूरोप के इतने, यूरोप जैसे इतने बड़े कॉन्टिनेंट में भी ये चीज चालू हो गई है दोस्तों, जो कि आप तक पहुंचाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है दोस्तों। इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है दोस्तों जिसके अंडर में ढेर सारे कंट्रीज आते हैं। अब इसमें समझो दोस्तों 7 से 8 कंट्रीज में ये Second wave आ गया है करके बताया जा रहा है दोस्तों, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है आप लोगों को पहुंचाना, क्योंकि इंडिया में अभी तक Second wave चालू नहीं हुआ है, उसके बावजूद भी 80 से 90 हजार बीच में तो एक एक लाख केस भी आ गए थे दोस्तों इंडिया में। तो आपकी सेफ्टी मेरे लिए फर्स्ट प्रायोरिटी है, तो please please be safe friends. Hand sanitizer use करो, मास्क यूज करो, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। क्योंकि समझो दोस्तों जान बची तो लाख उपाय, मेरा इतना ही कहना है दोस्तों। अब रही बात दोस्तों, ये वायरस ऐसे ही नहीं आ गया, मेरा ये कहना रहेगा आपसे भाई, ऊपर वाले को बहुत ही ज़्यादा नाराज़ कर दिए, हिंदू मुस्लिम मेजॉरिटी माइनॉरिटी, बेईमानी करना, झूठ बोलना, समझो पूरी दुनिया इसी में लगी है। ये तो ऊपर वाले को नाराज़ करने जैसा हो गया, तो ऊपर वाले ने समझो ऐसे दे दिया। ये मेरा कहना है दोस्तों, अब जो भी है आपको जो सही लगता है आप कह सकते हो। हकीकत तो यही है दोस्तों, इंडिया में ले लो हिंदू मुस्लिम, यूएस में ले लो काले गोरे, और ढेर सारे कंट्रीज है दोस्तों, जिस जगह पे मेजॉरिटी जो रहता है वो माइनॉरिटी पे जुल्म करता है। समझो दोस्तों इंसानियत नाम की चीज़ है ही नहीं फिलहाल दुनिया में, इतना समझो सबके सबको नहीं बोल रहा हूं मैं, पर ज्यादातर परसेंटेज में यही चल रहा है दोस्तों, जुल्म जुल्म, बेईमानी, झूठ, मक्कारी यही चल रही है दोस्तों। अब इंडिया में ले लो मिसाल के लिए, हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, बस नेता लोग अपना सीट इंटैक्ट रखने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए पूरे मासूम गरीबों के साथ जिंदगी के साथ खेल लेते हैं, बता देते हैं जा भाई इसके साथ लड़ उसके साथ लड़, बगैर कोई मतलब कि हिंदू मुस्लिम की लड़ाई छेड़ देते हैं, क्योंकि इनको इनकी सीट इंपॉर्टेंट है। भाई जो जिस आदमी को ये यूज़ करते हैं वो तो एकदम गरीब बंदा होता है, पर ये जो नेता लोग होते हैं, जो पॉलिटिशियन लोग होते हैं, इनके बच्चे तो एकदम बड़े से बड़े मुकाम पे रहते हैं, एकदम बड़े से बड़े पोस्टिंग में रहते हैं, एकदम बड़े से बड़े कंपनीज में काम करते हैं, इनके पास अरबों का रुपया रहता है, फॉरेन कंट्री में सेटल हो जाते हैं। मिसाल के लिए बताता हूँ, जो होता है देखा जाएगा दोस्तों, मोटा भाई तड़ीपार अमित शाह जी, इनका बेटा बीसीसीआई का सिक्योरिटी बना दिया, अब तो आईपीएल के मैचेस बैठ के बिंदास पैर पे पैर डाल के देखता है। पर ये इनके सीट, इनकी सीट बचाने के लिए मुद्दा किसे बनाते हैं? गरीब लोगों को, उनको यूज करते हैं, उनको रोड पे छोड़ देते हैं, उनका तो कोई केयर भी नहीं करता। तो किसी की ऐसी भड़काऊ भाषण में मत आना दोस्तों, क्योंकि समझो इंसानियत एक ही है दुनिया में। हिंदू मुस्लिम ये सब ना हमारा बनाया हुआ है, ऊपर वाले ने ये सब नहीं बनाया, हम सब एक हैं। मैं इतना ही कहना चाहूंगा, आगे आपकी मर्जी। अब जो कोई बीजेपी का बंदा है मुझे गाली देना है दे सकता है भाई, तू मेरे को गाली देने से समझ ये असलियत झूठ में बदल नहीं जाएगी, हकीकत जो है मैं बस वो आपको बताया, बुरा लगा हो तो सॉरी फ्रेंड्स। तो ये था दोस्तों, तो प्लीज बी सेफ फ्रेंड्स, क्योंकि Covid19 का सेकेंड वेव भी चालू हो चुका है। तो दूसरा है दोस्तों, इंडिया चाइना बॉर्डर क्लैशेस जो चल रहे हैं दोस्तों, इधर पे इंडिया ने 6 माउंटेन पीक्स को अपने कब्जे में ले लिया दोस्तों, मतलब ऑक्यूपाई कर लिया है उनकी जगह को जो कि चाइना के अंडर में आते हैं। ये ये चीज को इंडिया ने ऑक्यूपाई कर लिया, जो कि गर्व की बात है दोस्तों हम इंडियंस के लिए। सोचा ये आप तक पहुंचा देता हूं, आप गर्व की बात है दोस्तों। पर ये भी कहा जा रहा है इधर पे कि चाइना भी चुप नहीं बैठने वाली, चाइना भी कुछ करेगी, अब चाइना भी भड़की हुई है करके कहा जा रहा है दोस्तों। अब समझो दो आपस के गवर्नमेंट्स के इस लड़ाई में ढेर सारे जवान हैं दोस्तों, इनको कुछ ना हो जाए, इनका इनका दोस्तों सेफ रहना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो इनके लिए आप दुआ करो फ्रेंड्स। तो सोचा ये भी आप तक पहुंचा देता हूं करके, आप समझो दोस्तों ये सारी चीज़ भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इधर पे मामला जितना नॉर्मल होगा उतना सबके लिए अच्छा होगा दोस्तों, इवन चाइनीज सिटीजन्स के लिए और इंडियन सिटीजन्स के लिए भी। अब एक और चीज इधर पे ये है दोस्तों, ब्रूसोलोसिस करके एक नया वायरस जैसी चीज, बैक्टीरियल इन्फेक्शन चाइना में फैला है दोस्तों, जो कि अब तक 3000 आदमियों को इन्फेक्ट कर चुका है। एक्चुअली ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है दोस्तों, जो कि एक फार्मास्यूटिकल, एक मेडिकल कंपनी से एक कोई दवाई थी दोस्तों, इसकी लीक होने की वजह से फैला। ये कोरोना वायरस उतना तो डेंजर नहीं है, पर ये भी एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो कि एक ही दिन में 3000 आदमियों को स्प्रेड हुआ है करके कहा जा रहा है दोस्तों। सोचा ये सारी चीज आप लोगों तक पहुंचा देता हूं करके। तो अब चलो फ्रेंड्स चलते हैं इसके डिटेल्स पे।
दोस्तों पबजी pubg return पे हमारे ढेर सारे फैमिली मेंबर्स ने ढेर सारी चीज पूछी थी, सोचा ये आप लोगों तक पहुंचा देता हूं करके। Pubg Returns की क्या latest news आई भैया, कुछ नया अपडेट मिला? एक्चुअली दोस्तों एक ही न्यूज़ मिली थी, वो बताया गया था कि भाई ऑफिशियल अपडेट तो ढेर सारी मिली, मैं उस पर ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूं। जो Pubg Returns की latest news है दोस्तों, जो रिलायंस के साथ इनकी बातचीत हो रही है, समझो दोस्तों दिन पर दिन यही न्यूज़ वायरल होती जा रही है। पहले इसको रिपोर्ट किया गया था, समझो पहले तो ये रूमर्स करके बताया जा रहा था, फिर एक दी हिंदू बिजनेस करके एक न्यूज़ रिपोर्टर ने इंटरव्यू लिया था, लेके इसको डाला था। समझो दोस्तों उस दिन से आज तक ये चीज़ ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल्स में, इकोनॉमिक टाइम्स में, लाइव मिंट में, अल जजीरा, ऐसे ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल्स में आता गया दोस्तों। समझो अब बिजनेस स्टैंडर्ड्स में, मनी कंट्रोल में भी आने लगा है। ये कल भी फिर अपडेट हुआ था दोस्तों, बिजनेस बिजनेस वर्ल्ड में अपडेट हुआ था और इधर पे ये कहा गया दोस्तों कि रिलायंस इंडस्ट्री के साथ पबजी कॉर्पोरेशन की बातचीत चल रही है, जो कि एक mobile developer, Indian mobile developer PUBG को चाहिए और इसको लेके वापस चालू कर सके करके। अब वही न्यूज़ है दोस्तों, मैं पूरा आपको रिपीट नहीं करना चाहता, ऑलरेडी इस पर मैं ढेर सारी वीडियोस बना दिया हूँ, बस जो पॉइंट्स उस दिन मैंने बताया था आपको वो बता देता हूं दोस्तों। अब रही बात, एक ऑफिशियल न्यूज़ तो थी कि इंडियन पार्टनर को पबजी सीक कर रही है ताकि अपना गेम वापस रेज्यूम कर सके इंडिया में करके। अब इधर पे एक चीज ये कही जा रही है दोस्तों, मुकेश अंबानी जो रिलायंस जियो इंडस्ट्री के चेयरमैन है दोस्तों, इन्होंने समझो मुंबई में, मुंबई के एयरपोर्ट में जो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला है दोस्तों, इनसे मिलके जब बात किया था, इन्होंने अपना गेमिंग इंटरेस्ट दिखाया था दोस्तों। इन्होंने एक इतना एक्सप्लेन किया था, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, सोचो। उन्होंने ये कहा था जो गेमिंग इंडस्ट्री इंडिया में ग्रो हो रही है वो मूवीज से आगे, म्यूजिक से आगे और टेलीविजन शोज जो है इससे आगे जाने वाले हैं, क्योंकि गेम का एडिक्शन इतना ज़्यादा है इंडिया में, तो ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है गेमिंग प्लेटफॉर्म करके। जो मुकेश अंबानी है दोस्तों, जो चेयरमैन है रिलायंस जियो इंडस्ट्री के, इन्होंने अपना इंटरेस्ट दिखाया दोस्तों गेमिंग फॉर्म में। तो इस चीज को लेके ये कहा जा रहा है हो सकता है ये पबजी को खरीद के अपना गेमिंग फर्म इंडिया में चालू कर सकते हैं करके। You know game, gaming firm का नाम भी इन्होंने ये बताया दोस्तों, रिलायंस जियो गेमिंग कॉर्पोरेशन होके आगे आएगा करके बताया जा रहा है दोस्तों। ये एक रिपोर्टर ने बताया, पर ऑफिशियल अपडेट तो अभी तक नहीं है दोस्तों। समझो जब से ये बातचीत चालू हुई है, बस ऑफिशियल अपडेट था पबजी कॉर्पोरेशन एक इंडियन पार्टनर को सीक कर रही है। उसके बाद ये जो भी न्यूज़ है दोस्तों, ढेर सारे रिपोर्टर्स ने, अभी एक दो रिपोर्टर्स ने दोस्तों, जो भी नामदार रिपोर्टर्स है इंडिया के अंदर या फिर फॉरेन कंट्रीज में, ये सारे बताएं कि इनकी बातचीत चल रही है, तो ज्यादातर चांसेस दोस्तों सही होने के चांसेस हो सकते हैं। अब इन्होंने ही नहीं दोस्तों, इनके जो बच्चे हैं, बेटा और बेटी, जो कि आकाश अंबानी और ईशा अंबानी, इन्होंने भी अपना इंटरेस्ट दिखाया है ये गेम को खरीदने में करके कहा जा रहा है दोस्तों। इन्होंने ऑलरेडी एक जो सेटअप बॉक्स लॉन्च किया था उसमें भी ये गेमिंग फर्म समझो एक गेमिंग वर्जन बनाया है इसमें, तो इनको भी ज्यादा इंटरेस्ट है इस चीज में करके कहा जा रहा है दोस्तों। अब रही बात ये न्यूज आज तक मिली है दोस्तों, जैसे ही मेरे को कोई नई अपडेट मिलेगी मैं ये भी आप लोगों तक पहुंचा दूंगा दोस्तों। तो अब बात करेंगे दोस्तों TikTok ग्लोबल। दोस्तों TikTok ग्लोबल जैसे ही होने वाला था, आपको मैं दिन पर दिन जो न्यूज़ मिल रही है बताता जा रहा हूँ। अब तो आप TikTok ग्लोबल आपको भी पता होगा ये क्या चीज़ है करके। तो इस जगह पे फिर से एक प्रॉब्लम क्रिएट हुआ दोस्तों। टोटल सिक्योरिटी यूएस की कंपनी को चाहिए, थोड़ी बहुत सिक्योरिटी भी समझो bytedance की या फिर कोई चाइनीज कंपनी की रहेगी तो मैं ये डील कैंसिल कर दूंगा करके डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है दोस्तों। अब रही बात आप क्या करना चाहते हैं पता नहीं भाई, एक पर्टिकुलर बंदे पे दिन पर दिन दिन पर दिन दबाव डालते जाओ डालते जाओ, जो मर्जी में आ रहा है अपने पावर का गलत इस्तेमाल करके करते जाओ। इधर पे वैसे हो गया दोस्तों। तो अब इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ने क्लियरली बता दिया ए टू जेड जो सिक्योरिटी है ये यूएस की होना मांगती है। एक छोटी सिक्योरिटी मेरे को पता भी चला कि हाँ भाई ये कंपनी नहीं, ये कंपनी जो पर्टिकुलरली इसको हैंडल करे जो चाइनीज कंपनी या फिर bytedance से कोई कंपनी है, तो मैं ये डील कैंसिल कर दूंगा, चालू नहीं रखूंगा करके। अब इन्होंने ये भी बताया जो भी मेरे डिमांड्स हैं इसको पूरा करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है जैंग गेमिंग के लिए, जो कि bytedance के चेयरमैन है, ओनर है, इनके लिए, नहीं तो मैं ये डील कैंसिल कर दूंगा करके डोनाल्ड ट्रंप ने क्लियरली अपने स्टेटमेंट में बता दिया है दोस्तों। अभी आगे जाके क्या करना चाहते हैं पता नहीं, दिन पर दिन दिन पर दिन कितना करके एक बंदा प्रेशर हैंडल करेगा। भाई जैंग पे जब से ये इंडिया में बैन हुआ है उस समय से लेके आज तक कुछ ना कुछ करते जाओ, दबाव डालते जाओ। अरे यार पता नहीं और क्या करेंगे। अब दूसरा ये है दोस्तों, जो कि चाइना का ग्लोबल टाइम्स करके एक न्यूज़पेपर है दोस्तों, इधर पे ये भी अपडेट हुआ है कि चाइना इसको अप्रूवल नहीं देगी करके कहा जा रहा है दोस्तों। अब रही बात, चाइना ने बस रोका था एल्गोरिथम को सेल करने के लिए। अब इन्होंने ये कहा है कि इधर पे यूएस बहुत ही ज्यादा प्रेशर डाल रही है, जो अपनी मर्जी में आ रहा है कर रही है, हम लोगों पे दबाव डाल रही है, हमारे को मजाक बना लिया हमारी कंपनी को, तो यूएस जो चाइना की गवर्नमेंट है ये भी अप्रूवल नहीं देगी करके इसके लिए कहा जा रहा है दोस्तों। रही बात, जितना मैं पढ़ा और लिखा इस पे क्लियरली पता चला कि भाई बस एल्गोरिथम ट्रांसफर नहीं कर सकती bytedance पर, जो अपना ऐप है ये किसी को भी सेल कर सकती है करके अपडेट थी दोस्तों, जो रिसेंटली अपडेट हुआ था एक्सपोर्ट कंट्रोल रूल चाइना के जरिए से, चाइना की गवर्नमेंट के जरिए से उसमें मेंशन हुआ था। अब रही बात, डोनाल्ड ट्रंप ने भी ये चीज मान ली है कि भाई हाँ भाई एल्गोरिथम हम लोगों को नहीं चाहिए, और bytedance ने भी यही कहा है हम लोग एल्गोरिथम नहीं बेचने वाले या फिर ना तो ट्रांसफर करने वाले, बस इसका सोर्स कोड जो है इसकी ओनरशिप देंगे ओरेकल को, टोटली ओनरशिप मिलेगी ओरेकल को करके अब इधर पे कहा गया दोस्तों। अब जो ग्लोबल टाइम्स न्यूज़पेपर है इसमें ढेर सारे रिपोर्टर्स ने कहा है कि चाइना इसको अप्रूवल नहीं देगी, और कितना ज्यादा दबाव पड़ेगा पता नहीं दोस्तों, खुद की गवर्नमेंट भी अब दबाव डाल रही है करके कहा जा रहा है। अभी कल परसों पता चलेगा इसका जवाब क्या होगा, जैंग गेमिंग क्या जवाब देंगे इसका पता चलेगा। रही बात डोनाल्ड ट्रंप के जो भी कंडीशन है इन्होंने तो अग्री कर लिया है, अब जो चाइना पे चाइना से रोक लग रहा है इस पर क्या जवाब देंगे, जैसे ही मेरे को मिलेगा मैं ये आप लोगों तक पहुंचा दूंगा दोस्तों। तो ये थी दोस्तों चाइना की। अब एक और चीज इधर पे ये कही जा रही है दोस्तों, चाइना ने दबाव इसलिए डाला है, जो भी समझो पूरे का पूरा ये बंदे यूएस की कंपनी बनाना चाहते हैं तो फ्यूचर में हम लोगों को भी प्रॉब्लम हो सकता है करके चाइना का कहना है दोस्तों। अब आप लोग कह रहे हैं कोई चाइना हमारे को कंट्रोल करती है, हमारे ऊपर स्पाई करती है, हमारे फेडरल जो भी कंपनी है डिपार्टमेंट्स है इसको स्पाई करती है करके फ्यूचर में आप भी हमारे ऊपर कर सकते हैं, तो हम लोग क्यों इसका अप्रूवल आपको दे दे करके चाइना का कहना है दोस्तों। क्योंकि ये मेन चीज इधर पे इसलिए कही गई है दोस्तों, जो कि पांच बोर्ड ऑफ मेंबर्स है दोस्तों, इसमें से चार रहेंगे यूएस के सिटीजन्स, बस एक रहेगा जो है हमारे जैंग एमिंग जो TikTok के ओनर है दोस्तों, इनको बोर्ड ऑफ मेंबर बना दिया जाएगा। बाकी के जो चार रहेंगे ये सारे के सारे यूएस के रहेंगे करके डोनाल्ड ट्रंप ने जो अपना रिवीजन भेजा था इसको TikTok को, इसके जरिए से बताया है दोस्तों। अब इस चीज से चाइना भी नाराज है और ये तो बुरी बात है दोस्तों, अपने पावर का इस्तेमाल करके कुछ भी कर लो, मेरे घर में घुसाओ, मेरी मेरे घर को पूरी तरह से कब्जा कर लो, डराओ धमकाओ, ले लो मेरे से लिख के ले लो, फिर मेरे ही घर में मुझे आप नौकरी दोगे, ये बुरी बात है ना। समझो मेरे घर में घुसाओ, जो मर्जी में आ रहा है कर लो, डराओ धमकाओ सब कर लो, फिर मुझे नौकरी दो, कहो तू मेरा टाइपिस्ट रहेगा, तू मेरा सिक्योरिटी रहेगा, जो ऑर्डर आप डालोगे वो मैं सुन के चलना। मैं दोस्तों ये तो मेरी मजबूरी है, मैं सुन के चल रहा हूं, पर उसका इतना ज्यादा गलत फायदा उठाना बहुत ही ज्यादा बुरी बात है। सोचा ये सारी चीज आप लोगों तक पहुंचा देता हूं करके। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, बाय।